गुड मॉर्निंग स्टूडेंट, अगर आप क्लास फाइव में पढ़ते हैं, कक्षा पाँच में पढ़ते हैं और आप चाहते हैं कि हमारा जवाहर नवोदयविद्यालय एंट्रेंस एग्जाम में सिलेक्शन हो जाए, तो फिर आप सब इस वीडियो को पूरा देखें और मन से पढ़ाई करें। अगर आप ऐसे टाइम पास के लिए वीडियो देख रहे हैं तो फिर आप वीडियो स्किप करके आप जा सकते हैं। अगर आपको पढ़ाई करना है तो मन से कीजिए, अगर आपको नहीं करना है तो आप फिर आप जा सकते हैं, कोई और काम धाम देख सकते हैं आप। तो जो जो मेरे छात्र हैं तो वो सब जानते ही होंगे कि पिछली वीडियो में हमने पेपर में क्या-क्या सॉल्व कराया था। प्रश्न नंबर खंड एक सॉल्व कराया था, दूसरा सॉल्व कराया था, तीसरा और चौथा कराया था। हमने क्या कराया था, चार खंडों को जो है कि सॉल्व किया था। तो यहाँ पर इस खंड, चौथे खंड का हमने बस खाली प्रश्न पढ़ा था, इसको हल करना बाकी था। तो आज की इस वीडियो में हम हल करना स्टार्ट करेंगे यहाँ से। तो चलिए हम एक बार फिर से आपको पहले प्रश्नों को दिखा देते हैं कि पहले हमने कौन-कौन सा हल किया था। तो जो जो मेरे छात्र हैं वो सब देख ले पहले। तो यहाँ पर देखिए, इस पहली पिछली वाले वीडियो में हमने खंड एक को देखिए यहाँ पर सॉल्व कराया था। इसको जो जो छात्र पढ़े हैं उन लोगों को मालूम होगा। तो इसको हमने जो कि सॉल्व करा दिया था और यहाँ पर खंड दूसरा को भी हमने सॉल्व कराया था। तो उसके बाद हमने जो कि खंड तीसरे को सॉल्व कराया था यहाँ पर। फिर उसके बाद आता है हमारा खंड चौथा। तो यहाँ से अब हम स्टार्ट करेंगे। तो यहाँ पर हमने जो कि प्रश्नों को पढ़ लिया था, एक बार इसको हम और पढ़ लेते हैं। तो देखिए यहाँ पे क्या लिखा है, निर्देश प्रश्न सोल तेरह से सोलह तक। यहाँ पे देखिए निर्देश लिखा है प्रश्न तेरह से सोलह तक। तो यहाँ पर देखिए प्रश्न नंबर लिखा है यहाँ पे तेरह। इसको रुकिए हम आपको अच्छे से दिखा दे रहे हैं। यहाँ पर देखिए, यहाँ पर ये आपको दिख रहा है ना, प्रश्न तेरह, तेरह से यहाँ पर सोलह तक, प्रश्न नंबर तेरह से सोलह तक। प्रत्येक प्रश्न बाईं तरफ एक समस्या आकृति दी गई है और दाईं तरफ चार उत्तर आकृतियां ए बी सी और डी दी गई है। उस आकृति को चुनिए जो समस्या आकृति का ठीक दर्पण प्रतिबिंब हो। जब दर्पण को एक्स वाई पर रखा गया हो, सही उत्तर चुनकर संकलन उत्तर पुस्तिका में हर प्रश्न के आगे दिए गए सही क्रमांक वाले गोले को काला करके उत्तर दें। तो इसी में आपको देखिए काला करके आपको उत्तर देना रहता है, हमने आपको बताया भी था। तो यहाँ पे प्रश्न नंबर है हमारा तेरह, यहाँ पर आपका आ जाता है प्रश्न नंबर तेरह। तो प्रश्न नंबर तेरह का जो सही होगा वो कौन सा सही होगा, इसको हमें जो है कि समझना है। तो जो दर्पण प्रतिबिंब होता है, इस चीज़ को जब आप दर्पण प्रतिबिंब में देखेंगे तो आपको कैसा दिखेगा? दर्पण प्रतिबिंब में जब आप इसको देखेंगे, इस इमेज को, तो कैसा दिखेगा? इसमें से वही आकृति आपको पहचाननी है। समझ गए आप? इस आकृति को आपको दर्पण दर्पण प्रतिबिंब में देखना है, तो इसमें से कौन सी वह आकृति है? तो यहाँ पर ये देखिए सी वाला है, ये जो सी वाला है ये बिल्कुल सही है। अगर आप दर्पण प्रतिबिंब में देखेंगे, जैसे आप देखते हैं कि कोई वाहन चलती है तो उसके कांच में लिखा रहता है अंदर के साइड सीधा, मतलब कि कांच के जब बाहर आप देखेंगे तो आपको विपरीत दिखेगा अक्षर। जैसे किसी बस वस में देखते हैं कि कुछ लिखा रहता है तो सामने आपको कुछ और लिखा रहेगा, लेकिन अब जब शीशा के अंदर के साइड से देखेंगे तो आपको कुछ और समझ में आएगा अक्षर। उसी प्रकार से दर्पण प्रतिबिंब रहता है। इसको आप इस साइड से सीधा सीधा देखेंगे तो आपको कुछ और समझ में आएगा, उसके उस पार से देखेंगे तो आपको कुछ और समझ में आएगा। ठीक है, तो जब आप दर्पण प्रतिबिंब में देखेंगे तो आपको ये ऐसा दिखेगा। तो चलिए चलते हैं प्रश्न नंबर अब चौदह की तरफ। तो यहाँ पे प्रश्न नंबर चौदह का कौन सा सही होगा? यहाँ पर ये बी वाला सही होगा। और अब हम चलते हैं अपने प्रश्न नंबर पंद्रह की तरफ। तो यहाँ पर ये हमारा प्रश्न नंबर पंद्रह है। तो देखिए इस प्रश्न नंबर पंद्रह का कौन सा सही होगा? तो प्रश्न नंबर पंद्रह का देखिए ए वाला सही होगा। इसको भी जब आप दर्पण प्रतिबिंब में देखेंगे तो आपको ये ऐसा दिखेगा, ठीक है, ना कि ऐसा दिखेगा और ऐसा दिखेगा और ऐसा दिखेगा, इन सब के जैसा नहीं दिखेगा, ऐसा दिखेगा आप, दिखेगा आपको, ठीक है। और प्रश्न नंबर सोलह, देखिए हमारे पास दर्पण नहीं है ना, तो फिर हम आपको दिखा देते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर प्रश्न नंबर सोलह, यहाँ पर प्रश्न नंबर सोलह है। तो देखिए सोलह का भी जो सही होगा वो ए वाला सही होगा। दर्पण प्रतिबिंब में जब आप देखेंगे तो आपको ऐसा दिखेगा। सो स्टूडेंट I hope कि आपको ये खंड समझ में आ चुका होगा, कुछ ना कुछ समझ में आ चुका होगा, अच्छे से नहीं समझ में आया होगा वो हम समझ रहे हैं, लेकिन आपको कुछ ना कुछ समझ में आ गया होगा। अगर आप हमारे पास दर्पण होता तो हम आपको इस ये वाला चैप्टर अच्छे से समझा देते हैं, ठीक है। तो चलिए इसको हम फिर किसी न किसी वीडियो में इस अध्याय को क्लियर करेंगे। तो उसके लिए आपको इस चैनल को सब्सक्राइब करके और डेली क्लास करना होगा मेरा, तभी आप इन सभी विषयों को अच्छे से समझ पाएंगे। तो चलिए अब हम चलते हैं खंड पाँचवें की तरफ। तो ये चौथा हमारा जो है कि क्लियर हो गया। अब चलते हैं खंड पाँचवें की तरफ।
तो देखिए छात्रों, हम अब आ चुके हैं अपने खंड पांचवें की तरफ। तो इस सबसे पहले हम इसके प्रश्नों को पढ़ लेंगे, फिर उसके बाद आपको ये सब अच्छे से समझाएंगे हम। तो यहाँ पर देखिए निर्देश क्या लिखा है। निर्देश प्रश्न सत्रह से बीस तक, प्रश्न सत्रह से बीस तक प्रत्येक प्रश्न में तीन समस्या आकृतियाँ आकृतियों के बाद चौथी एक स्थान पर प्रश्न सूचक चिन्ह बना हुआ है। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं एक चित्र, दो चित्र और तीन चित्र, चौथा आपका प्रश्न सूचक चिन्ह है। तो यहाँ पर ये बताया गया है आपको चिन्ह बना हुआ है। पहली दो समस्या आकृतियों में परस्पर एक संबंध है, इसमें और इसमें परस्पर संबंध है। देखिए जैसे कि आप पर को इसके में गुणा का चिन्ह दिख रहा है इसके बीच में, तो इसमें भी गुणा का चिन्ह दिख रहा है, इसमें भी गुणा का चिन्ह आपको दिख रहा है। जब इसमें प्लस का चिन्ह है तो इसमें भी एक प्लस का चिन्ह होना चाहिए, समझ गए आप। तो चलिए इसके प्रश्नों को थोड़ा सा अच्छे से हम समझ लेते हैं। पहली दो समस्या आकृतियों में परस्पर संबंध है, इसी प्रकार आपसी संबंध तीसरी चौथी समस्या आकृतियों के बीच भी होना चाहिए। उत्तर आकृतियों में से वह आकृति चुनिए जो प्रश्नसूचक चिन्ह वाले स्थान पर ठीक बैठ सके। सही उत्तर चुनकर उत्तर पुस्तिका में प्रत्येक प्रश्न संख्या के आगे दिए गए सही क्रमांक वाले गोले को आपको काला करके उत्तर दें। ठीक है, तो ये आपका समस्या आकृति हो गया और ये आपका उत्तर आकृतियाँ, समस्या आकृतियाँ, उत्तर आकृतियाँ। तो इसमें से आपको ढूंढना है कि कौन सी आकृति इसमें फिट होगी। जैसे मान लीजिए यहाँ पर एक कुछ बना है, यहाँ पर कुछ चित्र बना है, उसके अंदर गुणा का चिन्ह लगाया गया है, इसमें भी कुछ बना है, इसमें प्लस का, इसमें भी गुणा का चिन्ह बनाया गया है, मतलब इसमें छोटा है। उसी प्रकार से देखिए इसमें भी पूरा प्लस का चिन्ह पूरा एकदम बना है, इस गोले में प्लस का चिन्ह पूरा बना है। तो अब इसमें देखिए बनेगा एक वृत्त और प्लस का चिन्ह बनेगा, छोटा बनेगा, इसमें पूरा नहीं बनेगा। तो यहाँ पर देखिए सी वाला है, जो सी वाला है इसमें वही सही होगा बिल्कुल, समझ गए आप। तो प्रश्न नंबर सत्रह का कौन सा सही होगा? सी वाला बिल्कुल सही होगा। आपको एकदम अच्छे से समझ में आ रहा होगा। जैसे मान लीजिए इसके अंदर गुणा का चिन्ह है, इसमें में भी गुणा का चिन्ह है, तो इसमें गुणा का चिन्ह क्या है कि इसमें पूरा नहीं बना है, इसमें छोटा है। उसी प्रकार से इसमें जब पूरा बना है तो इसमें भी छोटा होना चाहिए, तो इसमें देखिए छोटा है तो ये बिल्कुल सही हो जाएगा। प्रश्न नंबर प्रश्न नंबर सत्रह का सी वाला बिल्कुल सही होगा। तो आपको जो एम आर आपको उत्तर पत्रिका मिलेगा, सीट मिलेगा, उसको आपको काला कर देना है। जैसे मान लीजिए हमारा सत्रह है तो सत्रह का कौन सा सही था, यहाँ पर देखिए सी वाला सही था, तो यहाँ पे प्रश्न नंबर सत्रह, तो सत्रह का हम सी वाले में लगा देंगे। देखिए हमारे पास देखिए नीला पेन है, इसको हम भर के आपको देखिए अच्छे से समझा दिए। बस आपको ऐसे ही देखिए करना है वहाँ पर पेपर में आपको, बस देखिए ऐसे ही आपको करना है। ठीक है, क्लियर हो गया आपको। तो चलिए आगे के प्रश्न की तरफ चलते हैं। अब हम अट्ठारह की तरफ। तो प्रश्न नंबर अट्ठारह, तो यहाँ पर अट्ठारह में भी देखिए वही परस्पर संबंध है। देखिए अब यहाँ पर क्या बना है, एक आकृति जब बना है तो यहाँ पर एक दूसरी आकृति बनी है। ठीक है, आपको कुछ ना कुछ समझ में आ रहा होगा इसमें। इसमें पूरी आकृति बनी है, इसके अंदर मतलब गोला है, ऊपर चतुर्भुज है। इसको थोड़ा सा आपको समझना होगा क्लियर अच्छे से थोड़ा सा। तो इसका देखिए जो सही होगा वह डी वाला देखिए यहाँ पर सही होगा। क्यों सही होगा वो भी हम चलिए आपको समझा देते हैं। देखिए यहाँ पर जब पूरी पूरा इसमें देखिए ब्लैक है इतना पहले तो आधा, फिर उसके बाद एक, इसके अंदर एक वृत्त है। जब इसके अंदर वो चीज़ है तो यहाँ पर देखिए आकृति चे-, चेंज हुआ है, यहाँ पे एक वृत्त बना है, एक वृत्त बना है, फिर उसके अंदर जो बना है फिगर वो ये बाहरी वाला इसका बना है। जो बाहरी वाला जो चित्र है ये चतुर्भुज इसको बोला जाएगा, वो इसके अंदर बना है और ब्लैक उसके एक साइड में कर दिया गया है। ये आपको समझ में आ गया। उसी प्रकार से देखिए इसमें देखिए क्या बना है, त्रिभुज बना है। तो त्रिभुज के क्या हुआ है कि इसके अंदर बनना चाहिए और बाहरी में वृत्त होना चाहिए। समझ गए आप। जैसे इसके अंदर देखिए वृत्त है तो इसके बाहरी वाले परत में वृत्त है। ये चतुर्भुज क्या है, चतुर्भुज बाहरी परत में है तो ये इसके अंदर वाले में हो गया है। उसी प्रकार से ये त्रिभुज अंदर वाले में होना चाहिए और वृत्त बाहर वाले में होना चाहिए। तो ये इस, इसमें देखिए है और आधे में देखिए ब्लैक भी है, तो इसके में देखिए आधे में भी ब्लैक है, तो इसके में देखिए आधे में ब्लैक है। तो स्टूडेंट आई होप कि आपको अट्ठारहवां प्रश्न भी समझ में आ चुका होगा। इसको आपको काला कर देना है, ये भी बिल्कुल सही होगा। चलिए चलते हैं अब हम प्रश्न नंबर अपने उन्नीस की तरफ। तो यहाँ पर प्रश्न नंबर उन्नीस भी देखिए ज़्यादा कठिन है नहीं, ये भी बिल्कुल सरल है। ये देखिए एक त्रिभुज ऊपर की तरफ है, एक नीचे की तरफ है, दोनों सटे हुए हैं। फिर यहाँ पर आके खाली हो चुका है। उसी प्रकार से ये भी देखिए दोनों सटे हुए हैं और वो हमें खाली वाला चाहिए। तो देखिए वो खाली वाला चित्र कहाँ पर है, यहाँ पर देखिए डी में, देखिए डी में मतलब ऐसे ऐसे होना चाहिए, जैसे यहाँ पर ये सटा हुआ है ना, ऐसे सामने सामने में है ऊपर की तरफ, उसी प्रकार से देखिए यहाँ पे डी में है। तो प्रश्न नंबर अट्ठारह का कौन सा सही होगा, डी वाला बिल्कुल सही होगा। चलिए चलते हैं प्रश्न नंबर अपने बीस की तरफ, ट्वेंटी की तरफ। तो यहाँ पर देखिए दो ब्लैक बिंदु ऊपर हैं और एक ब्लैक बिंदु नीचे है, फिर उसके बाद दो ब्लैक बिंदु ऊपर है, फिर इसके बाद ये कोने में दिया है ब्लैक बिंदु। अब देखिए यहाँ पर <clears throat> इसका भी एक दो ब्लैक बिंदु ऊपर होना चाहिए, ठीक, और एक बाहर होना चाहिए। तो इसमें देखिए किसमें है, बी में है, इसका देखिए बाहर की तरफ है, किसी का भी बाहर की तरफ नहीं है। इसी प्रकार इसको सरल तरीके से हम देखिए पहचान लिए, इसको हम बिल्कुल सरल तरीके से, जैसे इसका बाहर है तो किसी भी चित्र में नहीं है बाहर की तरफ, इसका देखिए है तो यही होगा। प्रश्न नंबर बीस का कौन सा सही है, तो प्रश्न नंबर बीस का जो हमारा सही है वो बिल्कुल यहाँ पर ये बी वाला बिल्कुल सही होगा, प्रश्न नंबर बीस का, ट्वेंटी का। चलिए चलते हैं प्रश्न नंबर अब आगे की तरफ। तो यहाँ पर अब हमारा खंड आ जाता है छठवां। तो सबसे पहले इसके प्रश्नों को हम पढ़ लेंगे, फिर उसके बाद इसके प्रश्नों को हल करेंगे।